हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है login के बाद विंडो 11 पे cursor के साथ black screen आता है तो इसको कैसे फिक्स करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। यदि आपके केस में भी इस तरह से प्रॉब्लम आता है तो आप इसको कैसे फिक्स करना है वो मैं आपको बताता हूँ। इसको फिक्स करने के लिए बहुत सा तरीका है, उनमें से आपको कुछ तरीका बताता हूँ इसको कैसे फिक्स करना है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे कीबोर्ड से अल्ट कंट्रोल डिलीट एक साथ आप प्रेस कीजिएगा। प्रेस करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा टास्क मैनेजर, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, फाइल दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे रन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे टाइप कर लेना है एक्सप्लोरर, इस तरह से टाइप कर लीजिएगा। टाइप करने के बाद आपको क्या करना है, इसको यहाँ पे टिक मार्क कर दीजिएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे ओके पे क्लिक कीजिएगा। ओके पे क्लिक करते हैं एक्सप्लोरर रीस्टार्ट हो जाएगा। रीस्टार्ट होने के बाद ऑटोमेटिक ये नॉर्मल विंडो ओपन हो जाएगा और आपके केस में जो ये प्रॉब्लम था ये प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। यानी तो आपके केस में भी इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। मान लीजिए आपके केस में भी इस तरह से विंडो ओपन होता है, इसका मतलब आपके केस में भी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ है। जैसे आप देख रहे हैं मेरे केस में भी अभी भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ है। ऐसे ही आपके केस में भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद आपको क्या करना है, इस विंडो को भी यहाँ से क्लोज कर दीजिएगा। क्लोज करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे अल्ट कंट्रोल डिलीट एक साथ आप प्रेस कीजिएगा। प्रेस करते ही इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे पावर बटन दिख जाएगा, इसके ऊपर आप क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको रीस्टार्ट दिख जाएगा। यहाँ पे रीस्टार्ट के ऊपर आप क्लिक करके चेक कर सकते हैं आपके केस में जो ये प्रॉब्लम था ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। यानी आपको रीस्टार्ट करके चेक करना है आपके केस में जो ये प्रॉब्लम था ये प्रॉब्लम फिक्स होता है या नहीं होता है। मान लीजिए अभी भी आपके केस में ये प्रॉब्लम फिक्स नहीं होता है तो इसके लिए आपको क्या करना है, फिर से कीबोर्ड से कंट्रोल अल्ट और डिलीट एक साथ आपको प्रेस करना है। प्रेस करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा टास्क मैनेजर, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे फाइल दिखेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे रन न्यू टास्क दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे टाइप कर देना है रेज एडिट, इस तरह से टाइप कीजिएगा। जैसा मैंने टाइप किया एग्जैक्ट वैसा ही टाइप कर लीजिएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, इसको यहाँ पे टिक मार्क कर दीजिएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे ओके पे क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में ये बड़ा नहीं है तो इस तरह से छोटा होगा, तो आपको क्या करना है, इस विंडो को आप बड़ा कर लीजिएगा ताकि आपको लेफ्ट साइड में आपको क्लियर दिखे। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा लोकल मशीन, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा सॉफ्टवेयर, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा माइक्रोसॉफ्ट, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक कर देना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है विंडो एनटी। यहाँ पे आपको सबसे लास्ट में दिख जाएगा विंडो एनटी। यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे भी आपको केस में भी दिख जाएगा। तो आपको क्या करना है, विंडो एनटी को आपको सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद आपको क्या करना है, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से लिस्ट ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो इसके नीचे आपको दिख जाएगा करंट वर्जन, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा।
अब आपको क्या करना है, यहाँ पे सबसे लास्ट में आना है। लास्ट में आने के बाद वहाँ पे आपको दिख जाएगा विन लॉग on. आप देख रहे हैं ऐसे ही आपके केस में भी दिख जाएगा विन लॉग on. इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं यहाँ पे आपको राइट साइड में कुछ ऑप्शन दिख जाएगा। अब आप यहाँ पे देख लीजिएगा आपके केस में यहाँ पे सेल दिखता है या नहीं दिखता है। यदि आपके केस में यहाँ पे सेल मिसिंग होगा तो इस केस में आपको क्या करना है, यहाँ पे राइट क्लिक करना है, न्यू के ऊपर जाना है। इसके बाद यहाँ पे सिंक वैल्यू दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करके यहाँ पे ऐड कर लेना है। ऐड होने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे सेम नाम टाइप कर लीजिएगा, जैसे यहाँ पे टाइप है, जो लेटर कैपिटल है उसको कैपिटल में टाइप कीजिएगा, जो लेटर स्मॉल है उसको आपको स्मॉल में टाइप करना है। तो इस तरह से यहाँ पे टाइप कर लीजिएगा। टाइप करने के बाद आपको क्या करना है वो मैं आपको इस विंडो में बता रहा हूँ। मेरे केस में पहले से ऐड है तो इसलिए मैं क्या कर रहा हूँ, इसको यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। यदि आपके केस में भी पहले से ऐड होगा तो फिर से आपको ऐड करने की जरूरत नहीं है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे सेल दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे वैल्यू डाटा के अंदर यहाँ पे जो मैं टाइप करूंगा वही टाइप करना है। यदि आप नया क्रिएट करेंगे तो वहां पे भी यही टाइप करना है और यदि आप पुराना वाला फाइल ओपन करेंगे यहाँ पे भी वही टाइप करना है। अब आपको यहाँ पे टाइप कर देना है एक्सप्लोरर, इस तरह से टाइप कीजिएगा explorer dot E X E, explorer dot E X E इस तरह से टाइप कर लीजिएगा। टाइप करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देना है। ओके पे क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर दीजिएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, इस विंडो को भी यहाँ से क्लोज कर दीजिएगा। अब आपको क्या करना है, अल्ट कंट्रोल डिलीट एक साथ आपको प्रेस करना है। प्रेस करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे पावर बटन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको रीस्टार्ट दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से ये रीस्टार्ट होना शुरू हो जाएगा। रीस्टार्ट होने के बाद आपके केस में भी इस तरह से नॉर्मल विंडो ओपन हो जाएगा। आप देख रहे हैं इस तरह से आपके केस में भी यह प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। तो इस तरह से आप इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। आप मान लीजिए अभी भी आपके केस में प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ है तो आपको क्या करना है, ग्राफिक ड्राइवर को आपको रीस्टार्ट कर देना है। रीस्टार्ट करने के लिए आपको क्या करना है, कीबोर्ड से विंडो कंट्रोल शिफ्ट और बी एक साथ आप प्रेस कीजिएगा। प्रेस करते हैं ये रीस्टार्ट होना शुरू हो जाएगा, एक बीप आएगा, इसका मतलब ग्राफिक ड्राइवर रीस्टार्ट हो चुका है। अब आप चेक कर सकते हैं आपके केस में भी इस तरह से नॉर्मल विंडो ओपन हो जाएगा। तो इस तरह से भी आप इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। मान लीजिए अभी भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे कंट्रोल अल्ट और डिलीट एक साथ आपको प्रेस करना है। प्रेस करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे दिख जाएगा टास्क मैनेजर, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको फाइल दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा रन न्यू टास्क, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे टाइप कर देना है D E V M G M T dot M S C इस तरह से टाइप कीजिएगा। जैसे मैंने टाइप किया है एग्जैक्ट ऐसा ही आपको टाइप कर लेना है। इसके बाद आपको क्या करना है, इसको यहाँ पे आप टिक मार्क कर दीजिएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे ओके पे क्लिक कर दीजिएगा। ओके पे क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे ग्राफिक ड्राइवर आपको अपडेट कर देना। ग्राफिक ड्राइवर अपडेट करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे डिस्प्ले अडेप्टर दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते हैं इसके नीचे डिस्प्ले अडेप्टर दिख जाएगा। अब आपको क्या करना है, ग्राफिक अडेप्टर के ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे अपडेट ड्राइवर दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिख जाएगा, या तो आप सर्च ऑटोमेटिक के ऊपर क्लिक करके आप इसको ड्राइवर को अपडेट कर सकते हैं, या नहीं तो आपको क्या करना है, यहाँ पे ब्राउज माई कंप्यूटर दिख जाएगा, इसके ऊपर आप क्लिक कीजिएगा। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, किसी और कंप्यूटर या लैपटॉप के अंदर इसका ड्राइवर आपको डाउनलोड कर लेना है। ग्राफिक ड्राइवर डाउनलोड कर लीजिएगा। उसके बाद उस ड्राइवर को आप किसी पेन ड्राइव या नहीं तो यूएसबी ड्राइव के अंदर आप कॉपी कर लीजिएगा। इसके बाद इस पीसी से इसको कनेक्ट कर दीजिएगा। कनेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे ब्राउज के ऊपर क्लिक करके उस डिवाइस को सेलेक्ट करके यहाँ से आप ड्राइवर अपडेट कर सकते हैं, या नहीं तो आपको क्या करना है, यहाँ पे let me pickup दिख जाएगा, इसके ऊपर आप क्लिक कीजिएगा, या नहीं तो इसके बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे अपने ग्राफिक के हिसाब से सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं इस तरह से इंस्टॉलेशन होना शुरू हो जाएगा, यानी अपडेट होना शुरू हो जाएगा। अपडेट होने के बाद आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। इसके बाद इस विंडो को भी यहाँ से क्लोज कर दीजिएगा। इसके बाद इस विंडो को भी यहाँ से क्लोज कर दीजिएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करके आप सिस्टम को रीस्टार्ट कर सकते हैं। रीस्टार्ट करने के बाद अब आप चेक कर लीजिएगा आपके केस में जो ये प्रॉब्लम था ये प्रॉब्लम फिक्स हो गया होगा। अब मान लीजिए अभी भी आपके केस में ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको कंट्रोल अल्ट और डिलीट एक साथ आपको प्रेस करना है। प्रेस करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा पावर बटन, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, कीबोर्ड से शिफ्ट बटन आप होल्ड करके रखिएगा, यानी आपको शिफ्ट बटन प्रेस करके रखना है। इसके बाद यहाँ पे आपको रीस्टार्ट पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से प्लीज वेट लिखा हुआ आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, शिफ्ट बटन अनहोल्ड कर दीजिएगा, यानी जो आपने शिफ्ट बटन प्रेस करके रखा था उसको आप छोड़ सकते हैं। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा ट्रबल शूट, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा एडवांस ऑप्शन, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा अनइंस्टॉल अपडेट, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा।
अब आपको क्या करना है, यहाँ पे जो भी आपके केस में लेटेस्ट अपडेट था उस अपडेट को यहाँ से अनइंस्टॉल कर देना है। यदि आपका लेटेस्ट अपडेट क्वालिटी अपडेट था तो यहाँ से क्लिक करके आप क्वालिटी अपडेट अनइंस्टॉल करके चेक कर लीजिएगा, या नहीं तो फ्यूचर अपडेट था तो यहाँ से क्लिक करके आप फ्यूचर अपडेट को अनइंस्टॉल करके चेक कर सकते हैं। आपके केस में जो ये प्रॉब्लम था ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। या नहीं तो आप सिस्टम रिस्टोर करके भी इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे सिस्टम रिस्टोर दिख जाएगा, इसके ऊपर आप क्लिक कीजिएगा। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको रिस्टोर पॉइंट दिख जाएगा, उस पॉइंट को आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। या नहीं तो शो मोर ऑप्शन पे क्लिक करके भी आप चेक कर सकते हैं, और भी ज्यादा यहाँ पे आपको ऑप्शन दिख जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, उसको यहाँ पे आपको सेलेक्ट करके नेक्स्ट पे क्लिक करके इसको आप रिस्टोर कर सकते हैं। मान लीजिए ये ऑप्शन भी काम नहीं करते तो आपको क्या करना है, फिर से ट्रबल शूट पे क्लिक करके एडवांस ऑप्शन के अंदर आ जाना है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा स्टार्टअप सेटिंग, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे रीस्टार्ट दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। स्टार्ट होने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा सेफ मोड के लिए फोर बटन प्रेस करने के लिए बोलता है, तो एफ फोर आप प्रेस कर सकते हैं, या नहीं तो आपके केस में कुछ और भी हो सकता है। तो यहाँ पे आप चेक कर लीजिएगा आपके केस में इनेबल सेफ मोड कहाँ पे लिखा हुआ है, कौन सा नंबर पे लिखा हुआ है, उसके हिसाब से आपको एफ थ्री, एफ फोर या एफ फाइव आपको प्रेस करना है। मेरे केस में यहाँ पे फोर है, इसलिए मैं अपने कीबोर्ड से एफ फोर दबा रहा हूँ। एफ फोर दबाते हैं इस तरह से यह सेफ मोड में स्टार्ट होना शुरू हो जाएगा। सेफ मोड में स्टार्ट होने के बाद आपको क्या करना है, कंट्रोल पैनल ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करके आप यहाँ पे कैटेगरी चेंज कर लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे अनइंस्टॉल दिख जाएगा प्रोग्राम, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे चेक कर लीजिएगा आपके केस में लेटेस्ट अपडेट कौन सा है, यानी कौन सा आप प्रोग्राम यहाँ पे इंस्टॉल किए थे जिसके कारण ये प्रॉब्लम क्रिएट हुआ है, उस प्रोग्राम को यहाँ से अनइंस्टॉल कर दीजिएगा। राइट क्लिक करके अनइंस्टॉल कर सकते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना। क्लोज करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ से इसको रीस्टार्ट कर देना है। रीस्टार्ट होने के बाद आपके केस में भी इस तरह से नॉर्मल विंडो ओपन हो जाएगा और आपके केस में जो ये प्रॉब्लम आ रहा था ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.